सलेक्शन नहीं हो रहा है तो दो ऑप्शन बचते हैं। पहला ऑप्शन प्रिपरेशन को छोड़ दिया जाए और दूसरा ऑप्शन समझ ही गए हैं आप, कंटिन्यू प्रिपरेशन। लेकिन ज़्यादा ज़रूरी यह है कि सलेक्शन क्यों नहीं हो रहा है। Hello everyone, very welcome to ixamBee, only platform for 50% faster preparation. Don't forget to subscribe the channel. पहले ये समझते हैं सलेक्शन क्यों नहीं हो रहा है। या तो आपने अभी अभी शुरुआत की होगी, दूसरा कारण हो सकता है कि आपने शुरुआत की लेकिन बीच में छोड़ दिया, तीसरा कारण हो सकता है स्कोर अब अटक सा गया, आगे नहीं बढ़ रहा है, या आपने थोड़े से नंबर कम होने के कारण सलेक्शन मिस किया। अगर आपने देखिए अभी अभी शुरुआत की है तैयारी की तो आपका स्कोर इंप्रूव हो रहा होगा। अगर स्कोर इंप्रूव हो रहा है तो कंटिन्यू your preparation. अगर आपने शुरुआत की और आपने बीच में छोड़ दिया तो अभी आप पहले ये बताओ आपका गोल क्या है, लाइफ में motivation क्या है करने का। अगर गवर्नमेंट जॉब आपका गोल है तो रीस्टार्ट योर प्रिपरेशन। आपका स्कोर इंप्रूव नहीं हो रहा है तो भाई किसी एक्सपर्ट के पास जाओ, एनालाइज करो अपने स्कोर को, अपने टेस्ट को, अपनी परफॉर्मेंस को, और उसके बाद आप डिसाइड करो कि कंटिन्यू करना है और कैसे अपनी स्ट्रेटजी पर काम करना है। अगर सेम ही मेथड से करोगे तो आपका स्कोर इंप्रूव हो नहीं रहा है, डीमोटिवेट हो रहे हो। अगर आपने थोड़े से मिस किया है, यू आर नियर सलेक्शन, आप ये भी याद रखो कि जिसने आपसे बढ़िया स्कोर किया था उसका आप सलेक्शन हो चुका है, तो you shall continue your preparation, आपका सलेक्शन होएगा। यहाँ पर आकर नहीं छोड़ना है। जैसे मैंने शुरुआत में बोला, अगर सलेक्शन नहीं हो रहा है तो आपके पास ये जो दो रास्ते हैं इनके लिए भी आपको कुछ इनेबलर चाहिए। तो अगर कंटिन्यू करनी है प्रिपरेशन तब तो ठीक है, अगर स्टॉप करनी है तो आप क्या कर सकते हैं, प्राइवेट जॉब की ओर जा सकते हैं और या फिर अपना कुछ बिजनेस करना होगा। पहले मैं बात करता हूँ प्रिपरेशन कंटिन्यू करने के लिए आपके पास टाइम चाहिए। Time is the most precious resource. आपको पैसा भी चाहिए भाई, कुछ खाने के लिए, कुछ बुक्स के लिए, कोचिंग करने के लिए, क्योंकि क्वालिटी अगर आपकी प्रिपरेशन में होएगी तो डेफिनेटली सलेक्शन के चांसेस बहुत बढ़ जाते हैं। फिर आपको motivation भी चाहिए, कैसे भाई इतने घंटे पढ़ाई करें, टाइम तो है, बट वो किक कहाँ से मिलेगा। और आपको राइट गाइडेंस चाहिए। मेहनत तो गधा भी करता है, बिना मेहनत के नहीं होगा कुछ भी, लेकिन मेहनत करके सब कुछ हो जाएगा ऐसा भी नहीं है। प्राइवेट जॉब की अगर बात करूं तो आपके पास पहले तो कुछ क्वालिफिकेशन चाहिए और आपको चाहिए स्किल्स जो आपको मैच करेंगी जॉब की रिक्वायरमेंट के हिसाब से। वहां पर ना ये एग्जाम की नॉलेज से डिस्क्रिप्टिव आंसर लिख के सलेक्शन नहीं होता। वो देखते हैं कौन ऑपरेशंस के लिए फिट है, कौन मार्केटिंग के लिए फिट है, कौन सेल्स के लिए फिट है। और अगर कोई टेक्निकल काम करना है, चाहे वो अकाउंटेंट का हो, लीगल से रिलेटेड हो, आईटी से रिलेटेड हो, तो आपकी मैचिंग स्किल्स हैं या नहीं। This is the key point in private sector recruitment. और तीसरा इंपॉर्टेंट चीज है कि हायरिंग मैनेजर तक पहुंचे कैसे। तो अगर आप प्रिपरेशन कंटिन्यू करना चाह रहे हैं और अगर आप प्राइवेट जॉब करना चाह रहे हैं, ये दोनों साथ में भी हो सकती हैं, हाँ, क्योंकि कई बार आपको प्रिपरेशन को कंटिन्यू करने के लिए जो पैसा चाहिए होगा, हो सकता है वो आज आपको एक प्राइवेट जॉब दिला दे और आप ज़्यादा अच्छे रिसोर्सेज, ज़्यादा अच्छी कोचिंग, ज़्यादा अच्छी बुक्स अपनी प्रिपरेशन में डाल पाएँ। आज आप प्राइवेट जॉब में जाएं, कल को आप गवर्नमेंट जॉब में जाएं। ये दोनों ही चीज़ों पर डिटेल जानकारी के लिए आपको ज्वाइन करनी है वर्कशॉप। हम डिटेल में बात कर रहे हैं फैकल्टी मेंबर्स जिन्होंने दोनों ही सेक्टर में अपना जॉब किया हुआ है और ये एग्जाम में सिलेक्शन भी लिया हुआ है। अलग अलग लिंक दिए डिस्क्रिप्शन पे। आप प्राइवेट जॉब वाला वर्कशॉप ज्वाइन करना चाहते हैं वो कीजिए, आप RBI ग्रेड बी का करना चाहते हैं वो कीजिए, sebi का करना चाहते हैं वो वर्कशॉप ज्वाइन कीजिए। आपको अपने हर प्रश्न का उत्तर मिलेगा, बेटर क्लैरिटी डेवलप होगी कि क्यों सिलेक्शन नहीं हो रहा है और मुझे लाइफ में क्या करना चाहिए। 50% फास्टर प्रिपरेशन का अकेला प्लेटफॉर्म है ixamBee. I am sure you will unfold your potential under the guidance of learned faculty member. आपको पसंद आया ये वीडियो तो प्लीज़ लाइक और शेयर करना ना भूलें। Thank you.